Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कक्षा दसवीं की ये आठवीं कविता है जिसे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखा है, कर्मवीर। इसके वीडियो में आप तमाम का स्वागत है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। पहले परि-, परिचय लेते हैं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध कौन है, और उसके बाद में हम इसे पढ़कर समझने की कोशिश करेंगे। परिचय, इनका जन्म 1835 आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ और उनकी मृत्यु 1947 आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुई। खड़ी बोली यानी हिंदी साहित्य के विकास में हरिऔध जी की भूमिका नींव के पत्थर के समान है। भाषा पर आपको अद्भुत अधिकार प्राप्त था। आपकी रचनाओं में संस्कृत के तत्सम, फारसी, उर्दू शब्दों का प्रयोग बहुत ही आकर्षक है। प्रमुख, प्रमुख कृतियाँ है वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास महाकाव्य, ठाठ अधखिला फूल उपन्यास, रुक्मणी परिणय, विजय वियोग नाटक आदि। पद्य संबंधी प्रस्तुत प्रेरक कविता में हरिऔध जी ने बताया है कि सपूतों में कौन-कौन से गुण होते हैं। इन गुणों से संपन्न कर्मवीर ही देश और समाज को उन्नति के मार्ग पर ले जाते हैं। चलिए इस कविता को पढ़ते हैं, फिर इसे समझने की कोशिश करते हैं। इसके साथ-साथ इसमें इस्तेमाल की जाने वाले जो, अ, जो मुश्किल, अ, शब्द है उसे भी हम समझेंगे। देख कर जो विघ्न बाधाओं को घबराते नहीं, देख कर जो विघ्न बाधाओं को घबराते नहीं, राह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं, काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। विघ्न बाधा यानी अड़चन, कठिनाई, भाग्य यानी तकदीर, भोग यानी भोगना और पछताना यानी पश्चाताप करना, उकताना यानी ऊबना। कवि कर्मवीरों की विशेषताएं बताते हुए कहते हैं कि कर्मवीर ऐसे होते हैं, देखकर जो विघ्न बाधाओं को घबराते नहीं, यानी जो कठिनाओं और कठिनाइयों और अड़चनों अड़चनों से कभी नहीं घबराते हुए कर्म में विश्वास करते हैं, भाग्य के भरोसे बैठकर रहकर काम बिगाड़ जाने का इंतज़ार नहीं करते, बल्कि काम कितना भी कठिन हो कर्मवीर काम से ऊबते नहीं, उकताते नहीं और वो भीड़ में चंचल बनकर अपना काम करते हैं, वीरता नहीं दिखलाते हैं।
मानते जो मानते जी की है, सुनते हैं सदा सबकी कही। मानते जी की है, सुनते हैं सदा सबकी कही। जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। भूल कर वे दूसरों का, भूल कर वे दूसरे का मुँह कभी तकते नहीं। कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। उकताना यानी ऊबना, अधीर होना। जी यानी अर्थ, मन, दिल। कही यानी कथन, विचार। आप यानी स्वयं। तकना यानी देखना। कर्मवीर सभी लोगों की सब बातें सुनते हैं। मानते जी की है, सुनते हैं सदा सबकी सही। कवि कहते हैं कि मनुष्य को सदा अपने आप पर भरोसा रखना चाहिए। इस संसार में जो व्यक्ति अपनी मदद स्वयं करते हैं उन्हें कभी भी दूसरों की सहायता की अपेक्षा नहीं होती। उन्हें अपने आप पर भरोसा होता है। उनके लिए ऐसा कोई काम कठिन नहीं होता जिसे वे ना कर सकते हों। अर्थात वे हर हर प्रकार का काम करने में समर्थ होते हैं। जो कभी अपने समय को ये बिताते हैं नहीं, जो कभी अपने समय को यूँ बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं, आजकल करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, यत्न करने में कभी जो जी चुराते नहीं। आजकल ये अर्थ यानी बहाना बनाना, आजकल आजकल कहना, गंवाना यानी बर्बाद करना, जी चुराना यानी किसी काम से भाग जाना। अर्थात कर्मवीर समय का हमेशा सदुपयोग करते हैं। वे अपने समय को व्यर्थ नहीं गंवाते। वे काम के समय काम करते हैं और काम करते समय करने में कभी विलंब नहीं करते, किसी काम को करने में आजकल नहीं करते, समय बर्बाद नहीं करते। काम कैसा भी हो वो उसे पूरा करने का प्रयत्न करते रहते हैं। काम को काम को आरंभ करके यूँ नहीं जो छोड़ते, काम को आरंभ करके यूँ नहीं जो छोड़ते, सामा सामना करके नहीं जो भूल कर मुँह मोड़ते, जो गगन के फूल बातों से वृथा नहीं तोड़ते, संपदा मन से करोड़ों की नहीं जो जोड़ते। जी चुराना यानी किसी काम से भागना, मुंह मोड़ना यानी आगा पीछा करना, इनकार करना, संपदा यानी संपत्ति। अब कवि वर्य क्या कहते हैं?
काम को आरंभ करके, काम को आरंभ करके यूं नहीं जो जो छोड़ते। कर्मवीर जिस काम को आरंभ करते हैं उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं। कोई काम शुरू करके वे बीच में नहीं छोड़ते। जिस व्यक्ति से उनकी घनिष्ठता हो जाती है या अपने मिलने जुलने वालों से वे कभी दुराव नहीं रखते अथवा उनको ठुकराते नहीं। ये लोग ऐसे होते हैं जो आसमान के तारे तोड़कर लाने जैसा असंभव काम भी कर सकते हैं और उसमें उसका करने का दम नहीं भरते बल्कि कर सकते हैं। वो अपने पास करोड़ों की संपत्ति होने का झूठा दिखावा भी नहीं करते। कार्यथल कार्यथल को वे कभी नहीं पूछते वो है कहाँ। कार्यथल को वो नहीं, कार्यथल को वे कभी नहीं पूछते वो है कहाँ। कर दिखाते हैं असंभव को वही संभव यहाँ। उलझने आकर उन्हें पड़ती है जितनी ही जहाँ, वे दिखाते हैं नया उत्साह उतनी ही वहाँ। असंभव ना होने यानी ना होने या ना हो सकने वाला काम, उलझन यानी चिंता, गुत्थी, कठिनाई, समय। तो इसके लिए यहाँ पर कविवर क्या कहते हैं कि कर्मवीर ये बात कभी नहीं पूछते, कार्यथल को वे कभी नहीं पूछते वो है कहाँ, कि वो किस स्थान पर है, कहाँ जाकर काम करना है, कार्यस्थल कहाँ है, बल्कि वो असंभव कार्य को संभव करने वाले हैं, नामुमकिन को मुमकिन बनाते हैं। वो कठिन कठिनाइयों से, परेशानियों से नहीं डरते और बल्कि उनके काम में जितना अधिक उलझने आती है उसे पूरा करने का उनके अंदर उत्साह बढ़ता है और वो जुटे रहते हैं, ऐसे काम पूरे करने की कोशिश करते रहते हैं। सब तरह से आज जितने देश है फूले फले, सब तरह से आज जितने देश है फूले फले, बुद्धि विद्या धन विभव के है जहाँ डेरे डले, वे बनाने से उन्हीं के बन गए इतने भले, वे सभी हैं हाथ से ऐसे सपूतों के भले। फूलना फलना यानी विकास करना, धनवान होना, विभव यानी वैभव, ऐश्वर्य, डेरे डालना यानी अंबार लगाना, भले अच्छे श्रेष्ठ, सपूत अच्छा पुत्र, कुल का नाम बढ़ाने वाला, रोशन करने वाला। सब तरह से आज जितने देश हैं फूले फले। कवि कहते हैं कि आज संसार में जितने भी देश हर दृष्टि से ये विकसित हुए हैं, उन देशों में बुद्धि, विद्या, धन, वैभव का भंडार भरा हुआ है। वे सभी देश इन कर्मवीरों के श्रम से बनने के कारण ही इतने अच्छे, इतने संपन्न बन पाए हैं। वे सभी देश इन कर्मवीर सपूतों के परिश्रम के बल पर ही समृद्ध बन पाए हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी।